Yes people, good morning, good afternoon, good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहेंगे। मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। सो गाइज, अभी CA Final का रिजल्ट आया, बहुत सारे बच्चे सीए बने, but obviously majority crowd CA नहीं बना बिकॉज हंड्रेड परसेंट रिजल्ट तो रहा नहीं। और रिजल्ट जो रहता है वो ऑब्वियसली सीए का उतना ही रहता है, फिफ्टीन परसेंट ट्वेंटी परसेंट के करीब रिजल्ट रहता है, बाकी वाले बच्चों को वापस एग्जाम देना रहता है। तो लास्ट दो तीन दिन से बहुत सारे ऐसे डाउट्स आ रहे थे कि सर फॉर नवंबर 2022 एग्जामिनेशन क्या क्या अमेंडमेंट्स है, क्या we need to buy the new books लेना पड़ेगा या नहीं लेना पड़ेगा, लेक्चर्स लेने चाहिए नहीं लेने चाहिए। तो वो डाउट्स को मैं मैंने सोचा मैं आपको सॉल्व कर दूं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि सर एक बात बताइए कि अमेंडमेंट्स क्या नवंबर के लिए ज़्यादा है? आंसर इज नो, आपके लिए बहुत ही कम अमेंडमेंट है, very less amendment, because finance act 2021 is only applicable for your examination. So for November 2022 exam के लिए फाइनेंस एक्ट 2021 जो लास्ट ईयर बजट आया था ना वही एप्लीकेबल है। तो जो मई में अमेंडमेंट्स थे वही आपके लिए अमेंडमेंट्स है। उसके अलावा कुछ नोटिफिकेशन सर्कुलर और है जो मैंने यहाँ पे डाल दिया है। तो आप ये वाला टॉपिक जो देखोगे 46 Compact में जो न्यू Compact अभी मार्केट में मिल रही है उसमें ये ओनली एडिशन है, और वो एडिशन जो है वो ये है, एक तो यूलिप वाला जो अमेंडमेंट था उसमें वापस फर्दर अमेंडमेंट हुआ, यहाँ पे उन्होंने कुछ प्रोवाइड किया है, और इस नोटिफिकेशन के ये जो सर्कुलर नोटिफिकेशन है उसमें क्या चेंजेस है उससे आपको यहाँ पे समझना है। उसके बाद कुछ छोटे मोटे और अमेंडमेंट है, ज़्यादा अमेंडमेंट नहीं है। यहाँ पे मैंने नोट्स डाल रखे हैं। क्वेश्चन ये आता है कि सर ये नोट्स अपने को कहाँ पे देखने हैं, तो ये आपको नोट्स देखने हैं, आप bhanwarborana डॉट कॉम पे जाएंगे वेबसाइट पे, बीबीवर्चुअल डॉट कॉम पे भी जा सकते हैं, और वहां पे जाने के बाद आप देखेंगे सबसे ऊपर डाल रखा है Compact Additional Pages. तो Compact में इतना सा चेंज है सिर्फ, और ये चेंजेस के लिए आपको प्रिंट आउट लेना है। There is no need to purchase the new book. New book आपको परचेज करने की जरूरत नहीं है फॉर नवंबर अटेम्प्ट। अगर आपके पास मई वाली बुक है ऑलरेडी तो नवंबर के लिए new book there is no need. दूसरी चीज सर Compiler में क्या चेंजेस है, तो Compiler में कोई चेंजेस नहीं है, जो मई वाला Compiler था वही था। हमने एडिशनली इसमें जो पेपर था वो पेपर एक ऐड किया है, जो पुराना पेपर था वो पेपर हमने Compact Compiler में और ऐड किया, दैट इज दिसंबर 21, क्योंकि उसके सजेस्टेड आंसर वगैरह आ गए थे, तो वो हमने एडिशन किया है Compiler में। अब एक और डाउट ये आता है बच्चों का कि सर हमको क्या न्यू क्लासेस लेनी चाहिए। देखो मैं हमेशा एक चीज बोलता हूँ कि अगर आपको कंसेप्ट में प्रॉब्लम है ना, बिकॉज अगर आप एग्जाम जब लिख रहे हैं और एग्जाम में क्लियर नहीं हो पाए तो उसमें आपको अपने आप को एनालाइज करना है प्रॉब्लम कहाँ पे है। अगर आपको दिक्कत आ रही है कॉन्सेप्ट को समझने में, आप कॉन्सेप्ट को अप्लाई नहीं कर पा रहे हैं या कॉन्सेप्ट को आप भूल रहे हैं, तो आपको क्लासेस लेनी चाहिए। दूसरा इशू रहता है कि नहीं प्रैक्टिस का इशू है, कहीं हो सकता है बहुत बार बच्चे ब्लैंक हो जाते हैं, लिख नहीं पाते, प्रैक्टिस का इशू आता सब है बट लिख नहीं पाते, पेपर कंप्लीट नहीं कर पाते, तो आपको फिर क्लास लेने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना चाहिए कि जो एम टी पी, आर टी पी, कोई टेस्ट सीरीज, आईसीआई का मॉक टेस्ट पेपर वगैरह है उसको सॉल्व करना पड़ेगा। मैंने भी मेरी वेबसाइट पे एक मॉक टेस्ट पेपर डाला हुआ है, उसको आपको सॉल्व करना पड़ेगा, जिससे आपका जो ये वाला जो दिक्कत है उसको आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, आई थिंक आप नवंबर वाले हैं, अभी देखो ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, थर्टी लाइक आपके नाइन्टी डेज है, थ्री मंथ है, तो थ्री मंथ आप एक बार जोरदार मेहनत कर लो। इस मंथ का तो ये खत्म हो जाएगा, उसके बाद थ्री मंथ है आपके पास, अगस्त सितंबर एंड अक्टूबर, तो आप जोरदार मेहनत कर दो करके, ठीक है। उसमें आपकी साइड से, बिकॉज क्या होता है ना, बहुत बार अपन जो लोग पास हो जाते हैं अपन लोग बोलते हैं, या जो सक्सेसफुल हो जाते हैं अपन लोग बोलते हैं यार इसको तो किस्मत अच्छा था, ये अच्छा था। वैसा कुछ नहीं होता, उसके पीछे का हार्डवर्क है। और जब आप जो है, जब आप पास हो जाओगे तो आप इस चीज़ को रियलाइज़ करोगे कि कितना हार्डवर्क करने के बाद सक्सेस मिलती है। सो जस्ट यार थोड़ा सा टाइम है, कितना सा टाइम है, थ्री मंथ निकलते टाइम ही नहीं लगता, ऐसे गिन के निकाल सकते हो आप three months. So just focus to your study, अच्छे से आप पढ़ाई करो और अच्छे से पढ़ाई करके और आप एग्जाम दो। और जहाँ जहाँ आपको लगता है ना, अगर कोई भी इंसान जब फेल होता है तो आपको पता होना चाहिए कि आपके उसमें क्या क्या, कहाँ कहाँ पे डेफिशिएंसीज है, तो वहाँ पे आप वहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसे सप्लीमेंट्स दे सकते हो। तो वो वाली चीज़ है वो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, कहाँ कहाँ पे आप अपने आप को एनालाइज करिए और उसके बाद उस पार्ट पे वर्क करिए। बाकी सब इधर उधर की चीज़ें छोड़ दीजिए, कौन क्या बोलता है, रिलेटिव क्या बोल रहे हैं, लोग क्या बोल रहे हैं, दुनिया क्या बोल रही है। जिस दिन आप सीए बन जाओगे ना, उस दिन कोई भी सब चीज़ें ठीक हो जाएगी। जो लोग आज आपको कुछ भी सुना रहे हैं वो कल उठ के आपको नहीं सुनाएंगे, डोंट वरी अबाउट दैट। और उसको चैलेंज की तरह लीजिए अपने आप से, लाइक है ना। और एक और चीज़ है, जब आप फ्लंक हो जाते हो, डोंट लाइक ये हुआ था इसलिए ऐसा हुआ, डोंट जस्ट एक्सेप्ट इट करके, ठीक है, कि भैया हो गया कोई बात नहीं, कल से वापस से मेहनत करेंगे, वापस से लगेंगे और वापस से अच्छे से पढ़ाई करके और अपन एग्जाम देंगे। एक और क्वेश्चन ये रहेगा कि सर ये जो अमेंडमेंट है उसका लेक्चर आने वाला है, लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड, ऑलरेडी अपलोडेड। अगर आप यूट्यूब चैनल पे जाएंगे मेरे, और यूट्यूब चैनल पे जब आप जाएंगे तो यूट्यूब चैनल में जब आप यहाँ पे देखेंगे that is the video lectures, तो वीडियो लेक्चर्स में जब आप जाएंगे तो यहाँ पे देखिए एक अमेंडमेंट डाला हुआ है, एक लेक्चर डाला हुआ है, that is the CA and CMA final amendment for November December 2022 exam, that is the one hour and 22 minutes. So one hour 22 minutes only इतना अमेंडमेंट्स है। उसके बाद अगर आपकी आरटीपी जब आएगी तो आरटीपी में अगर हो सकता है कुछ केस लॉज आ गए या कुछ एक दो और नोटिफिकेशन आए गए तो उसका मैं ऑलरेडी आपको लेक्चर है वो मैं दे दूंगा, टेंशन ना लो उसको लेके, ठीक है। ओनली इतना सा अमेंडमेंट है, बाकी डीटी है वो वापस से आप पढ़ना चालू करो। Revision lecture whatever uploaded for the May 2022 same is applicable for November 2022। So नवंबर के लिए रिवीजन लेक्चर चेंज नहीं है, वही वाले लेक्चर है जो आपको अभी मिलने वाले हैं, ठीक है। और बाकी थोड़ा पॉजिटिव रहो, अपने आप को री इन्वेंट करो, थोड़ा रीबिल्ड करो, अपने आप को थोड़ा मोटिवेट करो, खुद को मोटिवेट करो। एक बार लाइक मिरर में जाके देखो और उसको बोलो कि भैया नहीं, यू कैन डू इट करके, और अपने को करना है और वापस से चीज़ों में लग जाओ। क्योंकि मैं लास्ट के जब से रिजल्ट आया मैं बहुत सारे बच्चों से मिल रहा हूँ, ऑब्वियसली बहुत सारे बच्चे रैंक्स लाते हैं, बट मैं ऐसे ऐसे बच्चों से मिला, किसी ने, एक लड़की आज मुझे मिलने आई मेरे स्टूडियो में, उसने दस साल में क्लियर किया करके, ठीक है, और दस साल के बाद वो क्लियर हो जाती है एंड वो रो लिया आज करके, ठीक है। तो लाइक बहुत बार ऐसा होता है, बड़ा इमोशन रहता है डिग्री को लेके कि नहीं यार ये डिग्री को लेना है।
तो मोटिवेट होके, और आपके पास टाइम है, आप चीज़ों को कर सकते हैं। थ्री एंड हाफ मंथ है, थ्री एंड थ्री मंथ से लाइक ज़्यादा का टाइम है, आप अच्छे से पढ़ाई करना चालू करिए, बाकी सब चीज़ों को छोड़िए, नेगेटिविटी को थोड़ा दूर करिए। आज से अपने आप को ये प्रॉमिस करिए और मुझे ये प्रॉमिस करिए कि सर नहीं, आज से हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पढ़ाई चालू कर दीजिए। And yeah English people, like if you are not able to understand Hindi, so this amendment lecture is, it will be uploaded in English also. Guys, in this particular lecture I have used the 80% English only. ये जो लेक्चर अमेंडमेंट का अपलोड किया हुआ उसमें 80-90% I use the English only, so you can just refer this lecture and you can understand. और बाकी नोट्स में दे रखा है सब एग्जाम्पल के साथ में, so don't worry about that. फटाफट इसको पढ़ना चालू करो, ठीक है। चलो, so thanks a lot people, इतना था मेरी साइड से। या और एक और चीज़, जो लोग लाइक पास हो गए इस एग्जाम में, उनके पास बुक्स है और किसी के पास मई वाली बुक्स नहीं है, वो नवंबर के लिए बुक्स, तो आपस में हेल्प कर सकते हो, आप अपने फ्रेंड्स को वगैरह बोल सकते हो और किसी से आप बुक अरेंज कर सकते हो, ठीक है। चलो, thanks a lot people, that's enough for today from my side, thank you.